Hello everyone, hello dear students, welcome to ATP star Kota. कैसे हैं आप सब? होपिंग that आप सब बहुत बहुत अच्छे हो गए। तो यार आज के लिए बुल्सआई कंसेप्ट वीडियो में लेकर आया हूं, जिसमें बहुत ही लिमिटेड समय में, मिनिमम समय में आप इस कंसेप्ट को इन डेप्थ समझ पाएंगे। नाम देख चुके हो, मार्कोनिकॉफ रूल देखने वाले हैं और इसी में एडिशन ऑफ एच एक्स होता है एल्कीन्स पे और एल्काइंस पे। हाइड्रोकार्बन का ये कोर है और बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, ठीक है। तो शुरू करते हैं और देखिए नोट करना बहुत ज़रूरी है, सिर्फ वीडियो को देखते रहने से कुछ नहीं इंपैक्ट आता। तो जो मैं यहाँ पे लिखवा रहा हूँ आप सभी साथ साथ उसको खुद को लिखें, खुद से लिखें तो बहुत बेटर रहेगा। देखिए हमारे सामने एल्कीन है, प्रोपीन हमारे सामने है और प्रोपीन का रिएक्शन हम लोग कर रहे हैं एच बी आर के साथ और साथ में लिया गया है C C L four. C C L four यहाँ पे सॉल्वेंट है और इस सॉल्वेंट एक ऐसा मैदान है जहां पे ऑर्गेनिक की लड़ाइयां लड़ी जाने वाली है। तो यहाँ पे जो एल्कीन है और ये जो एच बी आर है ये आपस में लड़ने वाले हैं और प्रोडक्ट बनने वाले हैं, गुल खिलने वाले हैं। वो प्रोडक्ट जो बनेंगे वो कौन-कौन से बनेंगे वो मैं आपको एक बार बता देता हूँ। यहाँ पे one of the product would be this one and second product would be this one. अब सवाल पहला तो यही आता है कि सर ये बनते किस तरीके से हैं, और फिर आता है इसके अंदर मेजर कौन सा है और माइनर कौन सा है। आइए देखते हैं इस पर्टिकुलर रिएक्शन का मैकेनिज्म। देखिए आप सभी को एक बात बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए कि organic chemistry में सारा खेल इलेक्ट्रोफाइल एंड न्यूक्लियोफाइल का है। यानी इलेक्ट्रोफाइल ऐसी स्पीसी होती है जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होती है, गरीब होता है बेचारा, और दूसरा होता है अमीर जो होता है न्यूक्लियोफाइल, जो इलेक्ट्रॉन रिच होता है। तो आप सभी को साफ दिखना चाहिए कि यहाँ पे जो ये एल्कीन आपको दिखाई दे रहा है ये हमारा न्यूक्लियोफाइल है, और उसके सामने अगर हम एच बी आर की बात करें तो भाई ये बहुत ही पावरफुल एसिड है, तो इसमें हमें मिलेगा H plus, तो ये हमारा गरीब हुआ। अब ये जो माइनस है, न्यूक्लियोफाइल को मैं माइनस बोलूंगा और इलेक्ट्रोफाइल को प्लस बोलूंगा। माइनस और प्लस के बीच में आप सभी को क्लियर होना चाहिए क्या होता है, अट्रैक्शन। अब माइनस और प्लस के बीच में अट्रैक्शन होने के बाद बॉन्ड बनाने की चाहत होती है, जैसे कि लाइफ में भी होता है, उसी तरीके से यहाँ पे भी अट्रैक्शन होने के बाद बॉन्ड बनाने की चाहत होती है और बॉन्ड बनाने के लिए इलेक्ट्रॉन पेयर तो देना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो न्यूक्लियोफाइल है ये अपना पाई बॉन्ड ब्रेक करेगा और ब्रेक करके इलेक्ट्रॉन पेयर इस H के साथ, H को मैं छोटू बोलता हूं, छोटू के साथ वो शेयर करेगा। शेयर करने से क्या होगा, अब शेयर करने से कि दो इलेक्ट्रॉन जो पहले पाई बॉन्ड के, के रूप में थे अब वही H के साथ बॉन्ड बनाएंगे और सिग्मा बॉन्ड बनेगा। यानी यहां पे ये इलेक्ट्रॉन पेयर हो सकता है कि इस कार्बन के साथ शेयर हो, या हो सकता है इस कार्बन और हाइड्रोजन के साथ शेयर हो, क्योंकि ये पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन अभी तो दोनों कार्बन की प्रॉपर्टी थी, पर now this pi electrons can be shared either with this hydrogen और मतलब इस कार्बन के साथ हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बनेगा। चलिए पहले लेफ्ट वाला देख लेते हैं। मान लीजिए ऐसा कुछ होता है तो यहां बन जाएगा सी एच टू और यहां पे इस बेचारे का वैलेंसी फ्री हो जाएगा क्योंकि बॉन्ड तो यहां बन गया और ये बेचारे का ऑक्टेट इनकम्प्लीट हो गया। दूसरी पॉसिबिलिटी इसमें यही है कि भाई यहां पे बॉन्ड ना बने तो यहां पे आएगा प्लस और दूसरे पर्टिकुलर कार्बन पे H आ जाएगा। अब these are the two possibilities. अब आप सभी जानते हो प्लस को जिंदगी में क्या चाहिए होता है, बता सकते हो प्लस को जिंदगी में क्या चाहिए? माइनस। माइनस यहां पे कौन है भाई? HBr का भटकती आत्मा Br minus यहां पे है, और माइनस जब यहां अटैक करेगा तो हमें मिलेगा ये प्रोडक्ट, और अगर Br minus as a nucleophile यहां अटैक करेगा तो हमें मिलेगा ये। सवाल अब ये आता है कि भाई इसमें मेजर कौन सा है और माइनर कौन सा है। तो यार आप सभी को ये क्लियर होना चाहिए कि इन दोनों में से ज्यादा स्टेबल कैटायन जो है वो ये है। This is a more stable carbocation, क्योंकि यहाँ पे कार्बोकैटायन जो है उसमें टोटल सिक्स अल्फा हाइड्रोजन है और यहाँ पे आप देखोगे तो मात्र टू अल्फा हाइड्रोजन है, hence this carbocation is more stable. अब ये कार्बोकैटायन ज्यादा स्टेबल होने की वजह से इसका बनना क्या होगा? आसान होगा। अब ये आसानी से बनेगा यानी ज्यादा क्वांटिटी में बनेगा, और अगर ये हमारा मेजर क्वांटिटी में बनेगा तो इससे जो प्रोडक्ट बनेगा वो भी क्या बनेगा? मेजर बनेगा। तो सिंपल फंडा आप सभी को क्लियर होना चाहिए कि major product is formed by more stable carbocation. जो मोर स्टेबल कार्बोकैटायन है उसी से हमारा मेजर प्रोडक्ट बनता है, और जो लेस स्टेबल है उससे हमारा माइनर बनता है। तो ये हुआ माइनर, ये हुआ मेजर। अब सवाल आता है कि सर मार्कोनिकॉफ रूल जो है वो है क्या? तो यार देखो, क्वेश्चन तो बिना मार्कोनिकॉफ रूल के नाम से भी हो जाएगा, मतलब अगर आपको नहीं भी पता कि क्या होता है मार्कोनिकॉफ रूल, क्वेश्चन तो हो गया। Just you have to form the stable cation और उस कैटायन कार्बोकैटायन के ऊपर Br minus का अटैक करोगे। अब यहाँ पे HBr की बजाय अगर आप HCl ले लोगे तो यहाँ पे Br की बजाय Cl आ जाएगा। अगर यहाँ पे आप एसिड के साथ पानी ले लोगे, वाटर ले लोगे, तो यहाँ पे OH आ जाएगा। तो Markovnikov addition instead of just HBr, HCl में भी हो सकता है, HI में भी हो सकता है, उसके अलावा पानी भी इसमें ऐड हो सकता है in the presence of H plus. तो चलो बताता हूं कि मार्कोनिकॉफ रूल क्या है। तो देखो मार्कोनिकॉफ रूल ये कहता है कि जो इलेक्ट्रोफाइल होता है it is added on the carbon having more number of hydrogen. Electrophile उस कार्बन पे ऐड होता है जहां पे नंबर ऑफ हाइड्रोजन ऑलरेडी ज्यादा होते हैं। आइए देखते हैं, ये पाई बॉन्ड वाले दोनों कार्बन हैं। आप सभी देख सकते हो कि इसमें राइट वाला जो कार्बन है, इस कार्बन पे नंबर ऑफ हाइड्रोजन ज्यादा है, देख सकते हो ना। यहां पे दो हाइड्रोजन है और यहां पे एक हाइड्रोजन है। तो यहां पे HBr में इलेक्ट्रोफाइल कौन सा हुआ? H plus हुआ। तो यहां पे CH2 जो है उसके पास क्या जाएगा? H plus जाएगा, जिससे मिलेगा यहां CH3, और दूसरे कार्बन पे ऑब्वियसली फिर Br ही जाएगा, ब्रोमीन ही जाएगा। तो इलेक्ट्रोफाइल कहां पे ऐड हो रहा है? इलेक्ट्रोफाइल वहां पे ऐड हो रहा है जहां पे नंबर ऑफ कार्बन क्या है, नंबर ऑफ हाइड्रोजन क्या है, ज्यादा है। दोबारा से रिपीट कर रहा हूं statement, electrophile is added on the carbon having more number of hydrogen.
लेकिन अगेन मैं बता रहा हूं इसका यूज डायरेक्टली इतना नहीं आता है। सिंपली जो कंसेप्ट आपको बताया है कैटायन वाला, कार्बोकैटायन वाला, इससे सवाल बन जाते हैं। तो मार्कोनिकोव रूल समझ में आया, लेकिन आप सभी जानते हो कि समझ में आने से काम नहीं चलता, जब तक अप्लाई नहीं करोगे काम नहीं चलेगा, राइट। जैसे कि मैंने आप सभी को बताया है कि आप सभी के लिए मैं बुल्सआई कंटेंट लेकर आ रहा हूं, एंड बुल्सआई कंटेंट का मतलब समझ रहे हो ना, लिमिटेड समय में मैक्सिमम धमाका। देखिए आपके पास उतना समय होता नहीं, आप जानते हो, है ना, लिमिटेड समय में इतना सारा रिवीजन काम करना होता है, तो these videos would be game changing for you. चलिए अब ये सवाल आपके सामने है। एक चीज मैं बता देता हूं कि जो नोट्स होते हैं फॉर एग्जाम्पल एंड प्रैक्टिस की शीट्स होती हैं, बहुत सारी हम एटीपी स्टार ऐप में एंड वेबसाइट में अपलोड करते रहते हैं, तो वहां पे आप लॉगिन करके डाउनलोड कर सकते हो, वो आपके लिए बहुत हेल्पफुल हो सकती हैं। यहाँ पे अगर हम बात करें, ठीक है, तो वो कर लेना, आप जरूर कर लेना, वो आपको लगातार मटेरियल उसमें अपलोड होता रहता है, प्रैक्टिस के लिए बहुत सारे टेस्ट भी हैं, तो that can help you always, है ना, पूरी जर्नी में आपको हेल्प करेगा। यहाँ पे देखो अब ये सवाल है, इन सवालों में हमें मार्कोनिकोव रूल लगा के, यानी वो जो कैटायन वाली बात है वो लगा के क्वेश्चन करना है, ठीक है। अभी सभी में हम एच बी आर ऐड कर रहे हैं, है ना, तो कैसे करेंगे आइए देखते हैं। देखो भाई सबसे पहले ये पाई बॉन्ड है, पाई बॉन्ड में आपका ख्याल किस पे जाएगा, आप सीधा ध्यान दोगे यार कौन से कार्बन पे कैटायन ज्यादा स्टेबल है। तो as you can clearly see कि भाई ये वाला जो कार्बन है ना इसका डिग्री थ्री है, तो यहाँ पे अल्फा एच भी ज्यादा होंगे, हाइपर कॉन्जुगेशन ज्यादा इंपैक्टफुल होगा, which means यहाँ पे एच बी आर जब ऐड करोगे तो इस पॉइंट पे बी आर आने के चांस ज्यादा है। क्लियर है? डायरेक्ट क्वेश्चन हो जाएगा। यहाँ पे देखो अब मैं ट्रिक आपको बताता हूँ डायरेक्टली वही कि भाई सीधा जो हायर डिग्री कार्बन है उस पर जाओ, उस पे जाओ और उस पे प्लस आएगा, अगर उस पे प्लस आएगा तो बी आर माइनस भी तो वहीं पे आएगा। बात समझ में आ रही है क्या वीडियो लोग? अब उसके बाद यहाँ पे अगर देखते हो तो आप सभी को दिख रहा है पी एच is benzene, और अगर यहाँ पे कैटायन बनता है तो इस कैटायन की स्टेबिलिटी क्या होगी, ज्यादा होगी, क्योंकि वो रेजोनेंस करेगा बेंजीन के साथ। तो पाई बॉन्ड के टूटने के बाद हमें यहाँ पे मिलेगा क्या, हमें मिलेगा यहाँ पे ब्रोमीन। अब उसकी बात करते हैं, इधर ध्यान से देखो आप सभी, खुद सोच के देखो। वैसे वीडियो को पॉज करके अगर खुद से ट्राई करोगे तो कहना ही क्या, ठीक है। तो सिर्फ मैंने हमेशा बोला है सिर्फ देखते रहने से काम नहीं चलता, तो अगर पॉज करके ट्राई कर लो तो बेस्ट है, ठीक है। तो पॉज करो, अभी ट्राई करो इन दोनों क्वेश्चंस को, देखते हैं कौन कौन स्टूडेंट सही करता है। हाँ भाई क्या रहा, सही हुआ? चलो देखो इसका बताता हूं। देखो ऑक्सीजन के पास लोन पेयर अवेलेबल है, तो जब यहां पे पॉजिटिव चार्ज आएगा तो इसका लोन पेयर और इसके प्लस के बीच में मोहब्बत हो जाएगी, प्यार हो जाएगा, है ना, अट्रैक्शन हो जाएगी। तो यहां पे आप सभी देख सकते हो कि यहां पे जब प्लस आएगा तो प्लस आने के बाद इस पॉइंट पे माइनस यानी ब्रोमीन आ जाएगा और यहां पे हमारा दूसरा हाइड्रोजन आ जाएगा। सिंपल, वेरी सिंपल। तो आपको फोकस करना है किस बात पे कि कार्बोकैटायन बनता किधर है, जहां बनता है वहां पे आप प्रोडक्ट बनाइए। अब उसके बाद आइए देखते हैं यहाँ पे C F three C H double bond C H two. आइए देखते हैं इसमें क्या होगा। देखिए यहाँ पे पर्टिकुलर कार्बोकेटाइन किधर बनेगा, बोलो, ज्यादातर स्टूडेंट गलती करते हैं इसमें, राइट में बनेगा भाई, यहाँ नहीं बनेगा, क्योंकि सी एफ थ्री दरिंदा है भाई, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग माइनस आई है इसका, है ना, जिस कारण ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करता है और कैटायन को डीस्टेबलाइज करता है। Hence cation will be formed away from C F three, तो वो यहाँ बनेगा। तो यानी यहाँ पे बेसिकली मार्कोनिकॉफ की बजाय एंटी मार्कोनिकॉफ रूल लग गया, उल्टा हो गया यहाँ पे। मार्कोनिकॉफ के हिसाब से हमारे पास कहाँ आना चाहिए था, यहाँ पे ब्रोमीन आना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे आया। तो यहाँ पे तो कभी-कभी सवाल में इस तरह से भी हो जाता है। तो it's a good question, decent question है। यहाँ पे ब्रोमीन आएगा, रिवर्स आ जाएगा, है ना। अब यहीं पे अगर हमारे सामने आ जाता है, क्या आ जाता है अपने सामने, मान लीजिए हमारे सामने आ जाता है एल्काइन। तो आइए देखते हैं एल्काइन। एल्काइन में देखो भाई क्या करना होता है, यही सेम कंसेप्ट अप्लाई होता है। बस सबसे पहले ट्रिपल बॉन्ड से क्या बनता है, डबल बॉन्ड। सबसे पहले डबल बॉन्ड बनेगा और यहां पे आएगा ब्रोमीन। फर्दर रिएक्शन जब इसके अंदर करोगे तो यहाँ पे पाई बॉन्ड फिर से ब्रेक हो जाएगा, और पाई बॉन्ड ब्रेक होने के बाद आप सभी समझ रहे हो जहां पे ये ब्रोमीन के बगल वाला कार्बन है इसमें प्लस आएगा, because यहाँ पे अल्फा एच ज्यादा है, इस कारण ब्रोमीन जो पहले था वो तो रहेगा ही, एक और ब्रोमीन यहाँ पे आ जाएगा। तो एल्काइन में अगर हम देखें तो एच बी आर ऐड करोगे तो दोनों बार मार्कोनिकॉफ रूल लगेगा और stable cation will be formed. Okay guys, तो देखो यार मैं समराइज करने वाला हूं जो भी आज हमने सीखा है इस बुल्सआई वीडियो में, जिसमें बहुत लिमिटेड समय में आपको एक कंसेप्ट ढंग से समझ भी आ गया होगा, एप्लीकेशन भी आप सभी को पता लग गया होगा। अगर आप चाहते हो मैं ऐसे ही वीडियोस आप सभी के लिए लाता रहूं तो यार देखो लाइक्स और सब्सक्राइब तो चाहिए ही होता है, आप सभी जानते हो, और उससे मोटिवेशन मिलता है एक टीचर को कि जो कंटेंट वो लेकर आ रहा है वो आपके लिए फायदेमंद हो रहा है। दूसरा, कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि भाई कैसा लगा आपको कंटेंट, एंड उसके अलावा अगला टॉपिक कौन सा चाहिए वो आप जरूर बताना, है ना। उसी के बेसिस पे मैं आपके लिए डिफरेंट कंटेंट लाता रहूंगा, फुल केमिस्ट्री में से लाता रहूंगा, not just organic chemistry, organic के भी आएंगे, इनऑर्गेनिक के भी आएंगे, फिजिकल के भी आएंगे, जो भी हॉटेस्ट टॉपिक्स आप बोलोगे जिस पे मैक्सिमम लाइक्स आएंगे वो कमेंट सेक्शन में उसके बेसिस पे मैं वीडियो आपके लिए लाता रहूंगा। लेकिन मेक श्योर आपका सपोर्ट चाहिए होगा यार, आपके सपोर्ट के बिना you know मतलब ये मान लीजिए कुछ नहीं है, अकेले कोई कुछ नहीं होता है ना। तो यहां पे मैं समराइज कर देता हूं what you have understood today in this particular session. आप देख सकते हो मार्कोनिकॉफ रूल में एडिशन होता है एल्कीन्स एल्काइंस पे, या तो मेनली हाइड्रोजन हैलाइड्स का। अब यहां पे अगर हम बात करें तो यहां पे आप देख सकते हो कि एल्कीन और एचबीआर में रिएक्शन हुआ, स्टेबल कैटायन बना और स्टेबल कैटायन पे अटैक करके मेजर प्रोडक्ट बना। यहाँ पे एक और बात होती है, रीअरेंजमेंट की बात होती है, लेकिन वो भी हमने नहीं किया, एक सेपरेट वीडियो में हम रीअरेंजमेंट की बात करेंगे कि कब होता है, कैसे होता है। और यहाँ पे अगर आप देख सकते हो तो आपने देखा कैसे मार्कोनिकोव रूल को अप्लाई करते हैं एल्कीन्स में एज वेल एज एल्काइंस में। कुछ कुछ एक्सेप्शंस में रिवर्स भी हो जाता है, एंटी मार्कोनिकोव रूल भी लग जाता है। उसके अलावा नोट्स एंड प्रैक्टिस शीट्स के लिए एटीपी स्टार ऐप या वेबसाइट पे जाइए। ओके डियर स्टूडेंट्स, चलिए then till then bye bye, take care and keep preparing well. Love you all.